हेलो नमस्कार, इस नई वीडियो में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपकमिंग एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों आरआरबी पीओ प्रीलिम्स का जो एडमिट कार्ड है वो रिलीज़ हो चुका है। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ये पूछ रहे हैं कि आरआरबी क्लर्क का एडमिट कार्ड आखिर कब तक रिलीज़ होगा। तो गाइज़ उसी के बारे में ये वीडियो रहेगा। छोटा सा वीडियो है दोस्तों, लास्ट तक इस वीडियो में बने रहेगा। और जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। तो गाइज वीडियो शुरू किया जाए। सबसे पहले दोस्तों अगर बात करूं IBPS RRB PO prelims 2020 की, तो गाइज ये जो एडमिट कार्ड है वो रिलीज़ हुआ था 8 सितंबर को और उसके 4 दिन बाद क्लर्क का एडमिट कार्ड भी रिलीज़ कर दिया गया था, यानी कि 12 सितंबर को। ठीक है, अब इस बार के रिक्रूटमेंट की अगर बात करें तो पीओ का तो एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुका है आज 17 जुलाई को, और क्लर्क का जो एडमिट कार्ड है दोस्तों वो मुझे ऐसा लगता है कि 22 या फिर 23 जुलाई के आसपास रिलीज़ होगा। ठीक है, होने को तो दोस्तों ये 21 जुलाई को भी रिलीज़ हो सकता है और 24 को भी रिलीज़ हो सकता है, लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि मोस्टली एक्सपेक्टेड दो डेट है, 22 जुलाई या फिर 23 जुलाई। ठीक है, आपको क्या लगता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ठीक है, और आपका आरआरबी पीओ का एग्जामिनेशन 1 अगस्त को है या फिर 7 अगस्त को, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इसी बीच दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट्स मॉक टेस्ट के बारे में भी पूछते हैं, तो दोस्तों मैं आपको दो मॉक टेस्ट सजेस्ट करूंगा, एक तो स्मार्ट कीड़ा और एक अड्डा 247। स्मार्ट कीड़ा में दोस्तों आपको रीटेक का ऑप्शन भी मिलेगा और यहाँ का जो इन मॉक टेस्ट का दोस्तों जो लेवल रहेगा वो एग्ज़ाम के लेवल से थोड़ा अप रहेगा, तो आप घबराइएगा नहीं। अगर आपके कम मार्क्स भी आ रहे हैं तो आप बिल्कुल भी मत घबराइएगा, आपको एग्ज़ाम में दोस्तों कहीं ना कहीं जो एग्ज़ाम है वो एकदम इजी लगेगा। और ये दो मॉक टेस्ट मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। ठीक है, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। Have a nice day दोस्तों।